आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे अध्याय छः, जिसका नाम है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। तो आइए हम शुरू करें आज का ये अपना वीडियो लेक्चर। लगभग सत्तर वर्षों से, यहाँ पे पचास दिया हुआ है, ये इसको आप अपडेट कर लीजिए। सत्तर वर्ष या कह सकते हो आप पिछहत्तर वर्षों से हम शासकों का चुनाव मतदान के जरिए करते आ रहे हैं। लेकिन जरा सोचिए कि क्या पहले भी ऐसे ही शासक बनते थे? हमने अध्याय पाँच में पढ़ा था राजा के बारे में, जिसे राजा संभवतः जन यानी कि लोगों द्वारा चुने जाते थे, परंतु तीन हजार साल पहले राजा बनने की इस प्रक्रिया में कुछ परिवर्तन आया और कुछ लोग बड़े-बड़े यज्ञों को आयोजित आयोजित कर राजा के रूप में प्रतिष्ठित हो गए, यानी कि बड़े-बड़े यज्ञों का, का आयोजन करके राजा बने। उसी में से एक यज्ञ था जिसको कहते हैं अश्वमेध यज्ञ। अश्व मतलब होता, होता है घोड़ा, और घोड़े के द्वारा ये यज्ञ संपूर्ण होता था। यानी कि इसमें क्या होता था कि घोड़ा राजा, राजा के दे लोगों के देखरेख में छोड़ दिया जाता था और इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने अगर रोका तो वहाँ अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा से उसके युद्ध होता था। अगर उन्होंने घोड़े, घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब यह होता था कि अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा उनसे ज़्यादा शक्तिशाली था। इसके बाद उन सभी राजाओं को उस यज्ञ में शामिल होने के लिए इनवाइट किया जाता था, आमंत्रित किया जाता था और यह यज्ञ पुरोहितों द्वारा संपन्न किया जाता था। इसके लिए उन्हें उपहारों से सम्मानित किया जाता था। अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा बहुत शक्तिशाली माना जाता था। यज्ञ में जो भी आमंत्रित राजा होते थे, यानी जो भी निमंत्रित राजा होते, होते थे, सभी राजा उसके लिए कुछ ना कुछ उपहार लाते थे। और राजा का मुख्य स्थान होता था और वो संभवतः या तो राज सिंहासन पर बैठते थे या बाघ के खाल के विशेष आसन पर उन्हें बिठाया जाता था। युद्ध क्षेत्र में राजा का सारथी ही उसका सहचर होता था। सहचर मतलब उसके साथ साथ चलने वाला। और यह यज्ञ के अवसर पर ये सारथी क्या करते थे? सारथी किसे कहते हैं पहले समझिए। सारथी मतलब जो राजा के रथ को चलाने वाला जो होता था पायलट, उसे सारथी कहा जाता था और वही उसका सहचर होता था, यानी कि उनके साथ साथ रहने वाला। ये यज्ञ के अवसर पर राजा के विजय और उनके बाकी गुणों का गुणगान करते थे। राजा के सगे संबंधी, खासकर उनकी रानियों और पुत्रों को भी कई छोटे-छोटे अनुष्ठान करने होते थे। अन्य सारे आमंत्रित राजाओं का काम सिर्फ बैठकर यज्ञ की पूरी प्रक्रिया को देखना भर था, यानी कि एक दर्शक के तौर पे, ऑडियंस के तौर पे उन्हें देखना भर होता था। राजा के ऊपर पुरोहित पवित्र जल के छिड़काव के साथ अन्य कई अनुष्ठान करता था।
विष विष यानी कि वैश्य, जैसे सामान्य लोग भी उपहार लाते थे। और जो पुरोहित के नज़र नज़र में शूद्र होते थे उन्हें कई अनुष्ठानों में शामिल नहीं किया जाता था, यानी कि जो भी बड़े बड़े आयोजन होते थे उनमें इन्हें शामिल नहीं किया जाता था। अब जरा समझते हैं कि वर्ण व्यवस्था क्या थी। अब देखिए, एक समय है वैदिक काल यानी कि ऋग्वेद का समय, और दूसरा समय है उत्तर वैदिक काल यानी कि ऋग्वेद के बाद में जो ग्रंथ रचे गए उन्हें उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे जाते हैं और उस समय उस काल को उत्तर वैदिक काल कहा जाता है। वैदिक काल में जो वर्ण व्यवस्था की गई थी वह कार्य के आधार पर यानी कि प्रोफेशन के आधार पर की गई थी, लेकिन ये बाद में उत्तर वैदिक काल में इसका इसमें परिवर्तन आया। अब क्या परिवर्तन आया इसी को इस में बताया गया है। जरा देखते हैं कि उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे जाते हैं जो ऋग्वेद के बाद में रचे गए, और इसके अंतर्गत सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और अन्य ग्रंथ शामिल हैं। इसमें अन्य ग्रंथ में उपनिषद, ब्राह्मण, आरण्यक ये सभी ग्रंथों की रचना हुई। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और उनके संपादन यानी कि वो किस तरीके से संपन्न किया जाए उसकी विधियाँ बताई गई हैं। इसमें सामाजिक नियमों के बारे में भी बताया गया है। उस समय यानी कि उत्तर वैदिक काल में समाज में कई समूह थे जिसमें पुरोहित, योद्धा, कृषक, पशुपालक, व्यापारी, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। जहाँ कुछ पुरोहित तथा योद्धा वैभवशाली थे, वहीं कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान होते थे। कुछ ही कृषक और व्यापारी धनवान होते थे। दूसरी तरफ पशुपालक, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, शिकारी तथा भोजन संग्राहक ये लोग अक्सर निर्धन होते थे। पुरोहितों ने क्या किया कि जितने भी समाज थे उनको चार वर्गों में विभाजित किया, जिन्हें वर्ण कहा जाता है, और उनके अनुसार प्रत्येक वर्ण के अलग अलग कार्य निर्धारित थे। पहला वर्ण ब्राह्मणों का था, इनका काम था वेदों का अध्ययन अध्यापन करना, यज्ञ करना और यज्ञ के बदले उपहार लेना। दूसरा स्थान शासकों का था, इन्हें क्षत्रिय कहा गया, इनका काम था युद्ध करना और लोगों की यानी कि जनता की रक्षा करना। तीसरे स्थान पर वैश्य या वैश्य थे, इसमें मुख्य रूप से तीन तरह के लोग शामिल थे। पहला था कृषक, दूसरा पशुपालक और तीसरा व्यापारी। क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था, लेकिन जो वर्णों में सबसे नीचे के स्थान में आते थे वो शूद्र, उनको इन तीनों वर्णों की सेवा करना था और इन्हें कोई भी अनुष्ठान में भाग लेने का अधिकार नहीं था। और औरतों को भी शूद्रों के समान माना गया था और महिलाओं तथा शूद्रों को वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था। अब आगे देखिए इसमें क्या दिया हुआ है। पुरोहितों के अनुसार सभी वर्णों का निर्धारण जन्म के जन्म के आधार पर होता था और ये जो बातें थी ये उत्तर वैदिक काल में होती थी, लेकिन वैदिक काल यानी कि ऋग्वेद की रचना जिस समय में हुई ये उनके कर्म के आधार पर होता था। यानी कि अगर मान लीजिए कि ब्राह्मण के परिवार में अगर कोई व्यापार कर रहा है तो वो वैश्य कहलाता था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में ये जन्म के ऊपर के आधार पर हो गया। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता की संतान ब्राह्मण ही होती थी होती थी। बाद में कुछ लोगों को अछूत माना गया। अछूत वर्गों में कुछ शिल्पकार, शिकारी, भोजन संग्राहक शामिल थे। साथ ही इनमें वे लोग भी आते थे जो शवों को दफनाने या जलाने का काम करते थे, यानी कि जिनको हम लोग आजकल जल्लाद कहते हैं। कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई हुई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया। देखिए, जाहिर सी बात है कि इसमें ये व्यवस्था, कोई भी व्यवस्था होती है तो वो सभी लोग उसको स्वीकार नहीं करते हैं। इसी प्रकार यहाँ पर भी ये स्वीकार नहीं किया गया। कुछ राजा स्वयं को पुरोहितों से श्रेष्ठ मानते थे, कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारण सही नहीं मानते थे। इसके अलावा कुछ व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच भेदभाव को उचित नहीं समझते थे, जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न करने का अधिकार सबका होना चाहिए। लोगों ने छुआछूत की आलोचना की और इस उपमहाद्वीप उपमहाद्वीप का मतलब मैंने आपको बताया था कि भारत और उसके जितने पड़ोसी देश हैं उसे उपमहाद्वीप कहा जाता है। तो उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्र जैसे कई इलाकों में सामाजिक आर्थिक असमानता बहुत कम थी। अब आगे की बात हम करते हैं। आगे है जनपद। महायज्ञों को करने वाला राजा अब जन के राजा, जन के राजा मतलब लोगों के राजा ना होकर जनपदों के राजा माने जाने लगे। जनपद का मतलब होता है जन यानी कि लोग, लोगों के बसने की जगह। अब जनपद, महत्वपूर्ण जनपद के को आप यहाँ पे देख लीजिए। ये देखिए यहाँ महत्व महत्वपूर्ण जनपद है जैसे तक्षशिला, कुरु, हस्तिनापुर, पांचाल, कौशल, अवंती, उज्जैन, कौशाम्बी, राजगृह जिसको आजकल राजगीर कहते हैं, वज्जी, वज्जी की राजधानी है वैशाली, अंग और मगध, ये कुछ महत्वपूर्ण है। हालांकि जनपद तो बहुत सारे थे और यही जनपद बाद में महा महाजनपद बन गए थे। तो अब देखिए यहाँ क्या है कि पुरातत्वविदों ने इन जनपदों की कई वस्तुओं की खुदाई की है। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर, एटा के पास अतरंजी खेड़ा इनमें प्रमुख स्थल हैं। खुदाई से पता चला है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे, मवेशियों तथा अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, गेहूं, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल तथा सरसों जैसी फसल उगाते थे। अगर इसके अध्याय चार की से इसकी तुलना की जाए तो वहाँ पे लोग गन्ना नहीं उपजाते थे, गन्ना के की उपज बाद में शुरू हुई होगी। लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे, इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। इन पुरास्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र के रूप में जाना जाता है। जैसा कि इनके नाम से ही स्पष्ट है कि इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई है और ये चित्रकारी जो होती थी वो सरल रेखाओं और ज्यामितीय आकृतियों के रूप में होती थी, जैसे कि आप यहाँ पे इस चित्र में देख सकते हो। ये देखिए, इस चित्र में जरा ध्यान से देखिए, ये देखिए यहाँ ज्यामितीय आकृति है, चित्रित धूसर है। अब चित्रित ये कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो इस तरह के पात्रों में ज़्यादातर थालियाँ और कटोरियाँ ही मिली है। ये पात्र बहुत ही पतली सतह के सुंदर और चिकने हैं। शायद इसका प्रयोग खास मौक़ों पर महत्वपूर्ण लोगों को भोजन परोसने के लिए किया जाता था। अब आगे की बात करें हम तो महाजनपद करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। अब देखिए महाजनपद की अगर बात करें, जैसे मगध, कौशाम्बी, राजगृह, कौशल, हस्तिनापुर, ये सब महाजनपद के अंतर्गत आते थे। अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी। कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, अर्थात इनके चारों ओर लकड़ी, ईंट, पत्थर की ऊंची दीवारें बनाई गई थी। ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल ऊंची और प्रभावशाली दीवार खड़ी कर अपनी समृद्धि, यानी कि उनके पास कितनी समृद्धि है, कितनी धन संपत्ति है, इसको दिखाने के लिए भी करते थे, यानी शक्ति प्रदर्शन का एक तरीका भी यह था। इस तरह से किले के अंदर रहने वाले लोगों और उस क्षेत्र के नियंत्रण रखना भी सरल हो जाता था। इस तरह की विशाल दीवार बनाने के लिए व्यापक योजना की आवश्यकता थी और लाखों की संख्या में ईंटों तथा पत्थरों का इंतजाम करना पड़ता था। हजारों स्त्री पुरुषों तथा बच्चों ने इसके लिए अथक परिश्रम किया होगा। इनके लिए संसाधनों की आवश्यकता पड़ती हो गई।
अब राजा सेना रखने लगे थे। सिपाहियों को नियमित वेतन देकर पूरे साल रखा जाता था। कुछ भुगतान संभवतः आहत सिक्कों। अब आइए हम देखते हैं आहत सिक्कों, सिक्के किस प्रकार के होते थे। ये देखिए, ये कुछ आहत सिक्के हैं। आहत सिक्के, आहत मतलब क्या, किसी भी धातु पे किसी चीज़ से आहत पहुंचा के जो सिक्के जो सिक्के बनाए जाते थे, ये संभवतः चांदी या सोने के सिक्के होते थे। तो इस तरह के सिक्कों का इस्तेमाल सेनाओं के रख रखाव के लिए या उन्हें वेतन इत्यादि देने के लिए प्रयोग किया जाता था। तो अब आइए हम आगे देखते हैं। अब इसके विषय में हम अधिक जानकारी अध्याय नौ में लेंगे। देखिए, एक ये जो आप देख रहे हैं, ये कौशाम्बी के किले की दीवार का एक चित्र है। यह संभवतः पच्चीस सौ साल पहले इसको बनाया गया था। कर कर यानी कि टैक्स। अब जाहिर सी बात है कि महाजनपदों के राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे। अब बड़ी सेना जब कोई भी रखेगा तो उन्हें प्रचुर यानी कि एक बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज की आवश्यकता होगी। इसके लिए उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होगी जिन्हें उन्हें वेतन देना होगा, और ये वेतन देने के लिए वो उपहार पर अगर निर्भर रहेंगे तो उनसे उनका काम नहीं चलेगा। इसलिए उन्होंने क्या किया कि नियमित रूप से कर वसूलने का फैसला किया होगा और कर वसूलते थे। अब कर के रूप में मुख्य जो इनका कर था वो फसलों पर लगाए गए कर थे, जो कि उपज का एक बटे छवा भाग हिस्सा होता था, जिन्हें ये भाग कहते थे। कारीगरों पर भी कर लगाया जाता था, वो होता था श्रम के रूप में, जैसे कि बुनकर, लोहार और सुनार को राजा के लिए महीने में एक दिन काम करना पड़ता था बिना किसी वेतन के। पशुपालकों को जानवर या उनके उत्पाद के रूप में कर देना पड़ता था, जैसे कि अगर किसी के यहाँ दूध का उत्पादन होता होता है तो वह दूध से उसका उनका कर चुकाते चुकाते थे, या बाकी अन्य चीज़ों से भी उनके कर को चुकाते थे। व्यापारियों को सामान खरीदने बिकने पर बेचने पर भी कर देना पड़ता था। आखेटकों और संग्राहकों को जंगल से प्राप्त वस्तुएं देनी होती थी। यानी कि जो भी, अब देखिए यहाँ पे एक प्रश्न है दिया हुआ कि आखेटक तथा खाद्य संग्राहक राजाओं को क्या देते होंगे। तो देखिए क्या देते होंगे, तो ये उन्हें जो भी जंगल से जड़ी बूटी या फिर फल इत्यादि मिल मिलता होगा, वही उसी का कुछ हिस्सा वो राजा को देते होंगे कर के रूप में। अब क्या हुआ कि इसी समय कृषि में परिवर्तन हुए। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए। हल के फाल अब लोहे के बनने लगे। देखिए पहला परिवर्तन यह आया कि अब हल के फाल, फाल क्या होता है, जिससे जुताई होती है, यानी कि जिससे ज़मीन को कोड़ा जाता है, जिससे ज़मीन को जैन अलग खुदाई कर करके की जाती है, यानी कि जो जुताई होती है और नीचे जो लगा होता है इस टाइप से बना हुआ, इस टाइप से जो नीचे बना होता है उसी को फाल कहते हैं। तो अब ये लकड़ी के फाल के तुलना में लोहे के फाल होने लगे थे, जिससे जोतने में आसानी होती थी। अब फसलों की, जिससे फसलों की उपज बढ़ गई। अब धान के पौधों की रोपण भी शुरू किया गया। इससे क्या हुआ कि पौधे ज़्यादा जीवित रह, रहने लगे और इससे पैदावार भी ज़्यादा होने लगी। इससे हालांकि बहुत ज़्यादा परिश्रम लगता था। ये काम ज़्यादातर दास दासी या भूमिहीन खेती और मजदूर करते थे। अब आगे की बात करते हैं सूक्ष्म निरीक्षण, मगध। अब आइए हम देखें मगध की स्थिति यहाँ मानचित्र में। ये देखिए, आप एकदम बिल्कुल स्पष्ट देख सकते हो, ये है मगध। मगध के अगर पास की बात करें तो यहाँ से ये देखिए, ये है सोन नदी और इधर से ये है गंगा, गंगा नदी। तो सोन और गंगा नदी की इसमें बात की गई है, तो इसलिए आप आगे देखते हैं क्या है मगध के विषय में। लगभग 200 सालों के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया। गंगा और सोन जैसी नदियां मगध से होकर बहती थी। इनसे इन्हें महत्वपूर्ण फायदा होता था, जैसे यातायात, जल वितरण और जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए महत्वपूर्ण थी ये ये नदियाँ। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। इन जंगलों में रहने वाले हाथियों को पकड़कर उन्हें प्रशिक्षित कर सेना के काम में लगाया जाता था। यही नहीं, जंगलों से घर, गाड़ियाँ तथा रथ बनाने के लिए लकड़ी मिलती थी। इसके अलावा इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें थी। लौह अयस्क यानी कि आयरन ओर, मजबूत औजार और हथियार बनाने के लिए ये बहुत उपयोगी थे। मगध में दो बहुत ही शक्तिशाली शासक बिंबिसार और अजातशत्रु, अजातशत्रु जिसको अजात शत्रु के नाम से भी इतिहास में जाना जाता है। अन्य जनपदों को जीतने के लिए यह हर संभव साधन अपनाते थे। महापद्मनंद नंद एक और महत्वपूर्ण शासक थे। महापद्मनंद एक और महत्वपूर्ण शासक थे। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग तक फैला लिया था। बिहार में राजगृह, जिसका आजकल नाम है राजगीर, कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही। बाद में पाटलिपुत्र, जो आज पटना है, उसको राजधानी बनाया गया। तेईस सौ साल से भी पहले की बात है, तेईस सौ साल से भी पहले की बात है। ये बात है लगभग तीन सौ छब्बीस से पहले, यानी तीन सौ तेईस ईसा पूर्व के आसपास की, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व के आसपास की बात है।
तो मेसोडोनिया, जिसको हिंदी में कहते हैं मकदूनिया, मेसोडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। हालांकि पूरी तरह सफल न होने पर भी वह मिस्र और पश्चिमी एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में ब्यास नदी के किनारे तक पहुंच गया। जब उसने मगध की ओर कुछ करना चाहा, यानी कि मगध की तरफ अपने कदम बढ़ाने चाहे, तो उनके सिपाहियों ने आगे बढ़ने से मना कर दिया, क्योंकि वे इस बात से भयभीत थे कि भारत के शासकों के पास पैदल रथ और हाथियों की बहुत बड़ी सेना थी। वज्जी, देखिए अभी हमने पढ़ा कि मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया था, उसके नज़दीक ही वज्जी राज्य था। अब आइए हम देखते हैं फिर से इसको मानचित्र में, वज्जी आखिर था कहाँ। ये देखिए, ये ये है यहाँ पे वज्जी। तो वज्जी था आगे, जिसकी राजधानी वैशाली बिहार थी। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गण या संघ कहते थे। तो हम देखते हैं गण और संघ का अर्थ क्या है। गण शब्द का प्रयोग कई सदस्यों वाले समूह के लिए किया जाता है, जबकि संघ का मतलब होता है संगठन या सभा। गण या संघ में कई शासक होते थे। कभी-कभी लोग एक साथ शासन करते थे, जिसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। यानी कि गण या संघ के जितने भी शासक होते थे उन सभी को राजा कहा जाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न करते थे। सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस और वाद विवाद के जरिए तय करते थे कि क्या करना है और किस तरह करना है। शत्रुओं के आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएं करते थे। स्त्री, स्त्रियां, दास तथा कर्मकार, जिसको कर्मकार कहते भी कहा जाता है, इन सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे। बुद्ध तथा महावीर, जिसके विषय में अगले अध्याय में यानी कि अध्याय सात में आप लोग पढ़ेंगे, दोनों ही गण या संघ से संबंधित थे। बौद्ध साहित्य में संघ के जीवन का बहुत ही सजीव वर्णन मिलता है। आइए देखते हैं क्या वर्णन मिलता है। वज्जी संघ का वर्णन दीघ निकाय। दीघ निकाय क्या है? दीघ निकाय है बौद्ध ग्रंथ, यानी कि बौद्ध धर्म से संबंधित एक प्रसिद्ध ग्रंथ है। इसमें बुद्ध के व्याख्यान यानी कि बुद्ध, बुद्ध के उपदेश हैं, उनके उनसे की गई वार्तालाप हैं। तो इन्हें करीब तेईस सौ साल पहले लिखा गया था। अजात शत्रु यानी कि अजात शत्रु और वज्जी संघ।
अजातशत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहते थे। उन्होंने अपने मंत्री वस्सकार को बुद्ध के पास सलाह के लिए भेजा कि उन्हें आक्रमण करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या वज्जी सभाएं नियमित रूप से होती हैं तथा उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं। जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है, यानी कि नियमित रूप से सभाएं होती हैं और उनमें सभी सदस्य लगभग उपस्थित होते हैं, तो उन्होंने कहा वज्जीवासी तब तक उन्नति करते रहेंगे जब तक ये बातें होंगी। कौन कौन सी? वे पूर्ण और नियमित सभाएं करते रहें, आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे, यानी कि जो उनकी परंपरा से नियम जो बंधी हुई है उस नियम का पालन करते रहेंगे, बड़ों का बड़ों का सम्मान करेंगे, बड़ों का सम्मान समर्थन उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे, वज्जी महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे और उन्हें बंधक नहीं बनाएंगे। यानी कि इससे हमें एक बात स्पष्ट हो जाती है कि महिलाओं का सम्मान किया जाता था, यानी कि ऐसा नहीं था कि उन्हें अगर सभाओं में भाग नहीं लेने दिया जाता था तो उनका अनादर किया जाता था, उनका एक सम्मान होता था, यानी कि उनके साथ जोर जबरदस्ती नहीं करते थे और उन्हें बंधक नहीं बनाएंगे, यानी कि महिलाओं को भी बंधक नहीं बनाया जाता था। शहरों तथा गांवों में चैत्यों का रखरखाव, चैत्य प्रायः ऐसे लोग कहते थे जो भिक्षु इत्यादि होते थे। विभिन्न मतावलंबी संतों का सम्मान करेंगे और उनके आने या जाने पर कोई रोक नहीं लगाएंगे। तब वज्जी संघ हमेशा तरक्की करते रहेगा, विकसित होते रहेगा। कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे। इसके बावजूद उनका राज्य अब से लगभग पंद्रह साल पहले तक चलता रहा। इसके बाद गुप्त शासकों ने गण और संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राज्य में शामिल कर लिया। इसके विषय में अध्याय ग्यारह में हम लोग पढ़ेंगे। अब देखिए दो जगह है, यूनान और एथेंस। लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन व्यवस्था की स्थापना की जिसे प्रजातंत्र या गणतंत्र कहते हैं। और यही चीज़ वज्जी संघ यानी कि वैशाली में देखा गया है। यह व्यवस्था लगभग 200 सालों तक चली। इसमें 30 साल से ऊपर के उन सभी पुरुषों को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे, यानी कि जो दास नहीं थे उन्हें नागरिकता प्राप्त थी। वहाँ एक सभा थी जो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लेने के लिए साल भर में कम से कम 40 बार बुलाई जाती थी। इस सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे। शासन के कई पदों पर नियुक्तियां लॉटरियों द्वारा की जाती थी। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में अपनी सेवाएं देनी होती थी, यानी कि ये फिक्स था कि सभी नागरिक को सेना में कुछ न कुछ अपनी सेवाएं देनी होती थी। औरतों को नागरिक का दर्जा नहीं मिलता था। व्यापारियों तथा शिल्पकारों के रूप में एथेंस में रहने और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। एथेंस में खदानों, खेतों, घरों और कार्यशालाओं में काम कर रहे दासों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। तो ये तो थी अभी तक की बातें, और अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे अध्याय सात की। तब तक के लिए have a nice day, take care.